Brought to you by Biz Analyst by Khatabook कहीं आपके आधार कार्ट का गलत इस्तिमाद तो नहीं हो रहा अगर आपको इस पर थोड़ा भी डाउट है तो आप अपनी आधार कार्ट हिस्ट्री चेक कर सकते हैं चाहे तो डाउनलोड भी कर सकते हैं ये जानकारी हम आपको इसलिए दे रहे हैं क्योंकि हो सकता है आपका आधार कभी गुम हुआ हो या किनी गलत हाथों में पड़ा हो ऐसे में अपनी हिस्ट्री ट्रैक करनी जरूरी हो जाती है आप देख सकते हैं कि आपका आधार कब कहां इस्तमाल हुआ है बताएंगे आपको इसका पूरा प्रोसेस इस रिपोर्ट में स्टेप बन में आपको पहले UIDAI की आधिकारिक वेबसाइट uidai.gov.in पर जाना होगा वेबसाइट खोलने के बाद स्टेप टू में आपको माई आधार के आप्शन पर क्लिक करना होगा इसके बाद आपको आधार प्रमानी करण इतिहास का विकल्प दिखेगा जिस पर आपको क्लिक कर देना है स्टेप 3 में आपको अपना 12 अंको का आधार नंबर दर्श करना है और इसके बाद स्क्रीन पर दिये हुए कैप्चर कोड को भी भरे अब OTP सत्यापन वाले विकल्प पर क्लिक करे अब आपके उस मोबाइल पर वन टाइम पासवर्ट यानि की OTP आएगा जो आपके आधार कार्ड से लिंक्ट है इस OTP को भी यहाँ पर भर दे आखिर में आपके सामने एक टाप खुलेगा यहाँ आपको वो तारीक लिखनी है जिस दिन की आप हिस्ट्री देखना चाती है और फिर आपको पता चल जाएगा कि आपका आधार कार्ड उस दिन कहां कहां इस्तमाल गुआ है आप इस रिकॉर्ट को डाउनलोर्ड भी कर सकते हैं देखिए इस सारी जानकारी आपके लिए जाननी इसलिए जरूरी है क्योंकि जैसे जैसे आधार कार्ड की जरूरत बढ़ रही है वैसे वैसे जालसाज भी काफी आक्टिव होए है जो लोगों के आधार कार्ड का गलत इस्तमाल करने से भी पीछे नहीं हट रहे ऐसे में अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपके आधार काट को कहां कहां इस्तमाल किया गया है तो फिर आप इन स्टेप्स को फॉलो करके इसकी हिस्ट्री जान सकते हैं ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए न्यूस तक झाले कि आपके इसकी है इसकी कि आपके आप झाले कि आपके इसकी हैं